नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का JoharJobSTUDY में। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे एक और नई जानकारी लेके आया हूँ दोस्तों। तो श्रम नियोजन प्रशिक्षण कौशल विकास विभाग जो जिला नियोजनालय गढ़वा है दोस्तों, यहाँ पे रोजगार मेला का आयोजन किया जाएगा। कब? तो दोस्तों 9 सितंबर को यहाँ पे रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। बात करें दोस्तों यहाँ पे कहाँ पे रोजगार मेला का आयोजन किया जाएगा गढ़वा में, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे जो टाउन हॉल भवन जो चिनिया मोड़ गढ़वा है दोस्तों, यहाँ पे इसका आयोजन किया जाएगा 9 सितंबर को। यहाँ पे सुबह साढ़े दस बजे से लेकर शाम के चार बजे तक इसका यहाँ पे आयोजन किया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट इसमें शामिल होना चाहते हैं, भाग लेना चाहते हैं, रोजगार मेला में जॉब लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे जा करके जॉब ले सकते हैं दोस्तों। बाकी यहाँ पे बात करते हैं कौन कौन सी कंपनीज आ रही हैं, तो यहाँ पे कंपनी देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे वैकेंसी है, 900 प्लस यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है और जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी यहाँ पे दिया गया है D S C T S private limited जो कंपनी यहाँ पे टेक्नीशियन की वैकेंसी है, 100 वैकेंसी यहाँ पे मांगी गई है। टेंथ पास यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगी गई है और यहाँ पे अपर यहाँ पे I T I और डिप्लोमा करिए तो आपको यहाँ पे वरीयता मिलने वाली है। और ये पूरी तरह से फ्रेशर के लिए वैकेंसी है, अठारह से अट्ठाईस साल एज मांगी गई है और यहाँ पे बारह हज़ार से तेईस हज़ार मासिक वेतन आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और जॉब लोकेशन दोस्तों आपको यहाँ पे इसके लिए फरीदाबाद हरियाणा आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा जॉब लोकेशन यहाँ पे। और दूसरे नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं A I S C T C जो कंपनी है दोस्तों यहाँ पे, इसमें यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर कम ट्रेनिंग की ज़रूरत है, यहाँ पे फिर स्वीपर चाहिए और कुक चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे ऑपरेटर के लिए यहाँ पे दस वैकेंसी, स्वीपर के लिए तीन, कुक के लिए तीन, दो यहाँ पे। इस तरह से यहाँ पे क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, टेंथ पास है, एट पास, फाइव पास, यहाँ पे ए डी सी कंप्यूटर में आपका नॉलेज होना चाहिए। और अधिकतम यहाँ पे B C A, M C A और इस तरह का क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगा गया है। और इसमें ऑपरेटर के लिए एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। बाकी यहाँ पे एज यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, और यहाँ पे दस हज़ार से आपको सैलरी मिलने वाली है, दस से बीस हज़ार, छः छः हज़ार से दस हज़ार, सात हज़ार से पंद्रह हज़ार। और इसकी जो जॉब लोकेशन यहाँ पे बाना और मेरल जो गढ़वा में है दोस्तों, यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है, ठीक है। बाकी यहाँ पे तीसरे नंबर देख सकते हैं गिरी बीच प्राइवेट लिमिटेड जो कंपनी है दोस्तों, यहाँ पे स्विंग मशीन ऑपरेटर की वैकेंसी है। और इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे केरल जाना पड़ेगा। अगर आप केरल तमिलनाडु तरफ अगर जॉब करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग यहाँ पे जा सकते हैं। सौ वैकेंसी इसके लिए, एक सौ वैकेंसी और एट पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांग करी गई है। कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा गया है दोस्तों। आपको यहाँ पे सैलरी दस हज़ार से लेके चौदह हज़ार आपको यहाँ पे दिया जाएगा। सी टी सी यहाँ पे चौदह हज़ार रहने वाला है। बाकी यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आगे अगर बात करें तो चार नंबर पे यहाँ पे किस्मती कॉलेज ऑफ नर्सिंग जो मेरल में दोस्तों यहाँ पे जो नर्सिंग कॉलेज है, यहाँ पे नर्सिंग ट्यूटर की ज़रूरत है, टीचर की ज़रूरत है। यहाँ पे एक वैकेंसी है और यहाँ पे बीएससी नर्सिंग आपके पास कोर्स अगर आपने करी है तो आप लोग इसके लिए यहाँ पे एलिजिबल है और टीचर की आप यहाँ पे जॉब कर सकते हैं नर्सिंग के तौर पर। और ये पूरी तरह से फ्रेशर लोग यहाँ पे जा सकते हैं और बाईस से लेकर पैंतीस साल एज लिमिट यहाँ पे दी गई है और बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। और इसका जॉब लोकेशन यहाँ पे मेरल में ये नर्सिंग कॉलेज है, तो आपको मेरल यहाँ पे गढ़वा में आपको यहाँ पे जॉब लोकेशन रहने वाली है। आगे अगर देखें दोस्तों स्पंद स्पंदना स्फूर्ति फाइनेंस लिमिटेड जो कंपनी है दोस्तों, लोन ऑफिसर की ज़रूरत है, बीस वैकेंसी है। यहाँ पे Tenth pass, twelfth pass, ITI, diploma और ग्रेजुएट वालों को यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा। बाइक और लर्निंग लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास यहाँ पे होनी चाहिए, तो आप लोग इसके लिए यहाँ पे एलिजिबल है। यहाँ पे फ्रेशर लोगों को बुलाया गया है, तो फ्रेशर लोग इसमें जा सकते हैं। और सैलरी यहाँ पे बारह हज़ार मिलने वाली है आपको। यहाँ पे गढ़वा में आपकी जॉब लोकेशन यहाँ पे रहने वाली है। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से हेल्थ केयर में रांची में वैकेंसी है दोस्तों, तो जॉब लोकेशन आपको यहाँ पे रांची रहने वाली है। अगर आप रांची में जॉब करना चाहते हैं तो G N M, A N M आपके आपके पास सर्टिफिकेट है, आप लोग इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं पंचानवे वैकेंसी है, पचास वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। सैलरी भी यहाँ पे बारह हज़ार से लेकर सत्रह हज़ार आपको यहाँ पे मिलने वाली है, देख सकते हैं। आगे अगर हम लोग देखें दोस्तों तो आगे यहाँ पे सातवें नंबर पे जो जी एस ए फाउंडेशन जामताड़ा की कंपनी है दोस्तों, तो जॉब लोकेशन आपकी यहाँ पे जामताड़ा रहने वाली, राजकोट रहने वाली, ठीक है, राजकोट गुजरात आपको जॉब लोकेशन यहाँ पर रहने वाली है। जामताड़े में कंपनी भले है, लेकिन आपको यहाँ पे जॉब लोकेशन आपकी राजकोट और गुजरात जाना पड़ेगा इसके लिए। तो जो लोग बाहर जॉब करना चाहते हैं जा करके तो आप लोग कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस लिमिटेड जो बैंक कंपनी है दोस्तों, यहाँ पे बैंक है, तो इसके लिए यहाँ पे वैकेंसी है। टीसीओ के लिए सौ वैकेंसी है, टीआरओ के लिए दस है, पीएससी के लिए बीस है, टीएस टीसीएसओ के लिए दस वैकेंसी है। ग्रेजुएट और इंटरमीडिएट की वैकेंसी क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांग करी गई है। और यहाँ पे सैलरी देख सकते हैं दस हज़ार से लेके तेरह हज़ार, सत्रह हज़ार इस तरह कुछ दिया गया है। और आपको झारखंड में जॉब लोकेशन रहेगी और किसी भी ज़िले में आपकी जॉब लोकेशन रह सकती है इसके लिए। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं वनांचल डेंटल कॉलेज जो हॉस्पिटल है दोस्तों, यहाँ पे कॉलेज और हॉस्पिटल है, यहाँ पे वैकेंसी आई है। तो इसके लिए यहाँ पे एक्सरे टेक्नीशियन और लैब टेक्नीशियन की ज़रूरत है। और दो चार दो छः वैकेंसी टोटल यहाँ पे डिप्लोमा इन एक्सरे और बीएससी इन एमएलटी में आपने करी है, तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल है। और इसकी जॉब लोकेशन यहाँ पे गढ़वा रहने वाली दोस्तों। यहाँ पे एक छूट गई दोस्तों आठवें नंबर पे यहाँ पे lift insurance corporation of India life insurance L I C दोस्तों है दोस्तों। एल I C में यहाँ पे वैकेंसी आई है, तो एल I C में यहाँ पे बीस वैकेंसी है, टेंथ पास क्वालिफिकेशन। आपको यहाँ पे जॉब लोकेशन गढ़वा रहेगी और आपको यहाँ पे कमीशन बेस और अलाउंस जो रहेगा उससे हिसाब से आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी, ठीक है। आगे अगर हम लोग देखें दोस्तों तो ग्यारहवें नंबर पे और यहाँ पे बारहवें नंबर पे वनांचल कॉलेज से रिलेटेड यहाँ पे वैकेंसी है। वनांचल कॉलेज साइंस और वनांचल एजुकेशनल वेलफेयर ट्रस्ट दोस्तों द्वारा यहाँ पे वैकेंसी आई है। तो यहाँ पे लैब अटेंडेंट चाहिए, केयर टेकर, प्लम्बर, कुक, ये सब यहाँ पे वैकेंसी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और क्वालिफिकेशन में ज़्यादा कुछ नहीं मांगा गया है, टेंथ इंटरमीडिएट पास मांगा गया है। और यहाँ पे इस सब के लिए यहाँ पे फ्रेशर लोगों को नहीं ली जाएगी, यहाँ पे आपके पास एक्सपीरियंस हो तो ये आपको यहाँ पे ली जाएगी, ठीक है। सैलरी यहाँ पे आठ हज़ार से प्लस रहने वाली है, दस हज़ार तक आपकी भी यहाँ पे सैलरी रहेगी और गढ़वा यहाँ पे जॉब लोकेशन आपका यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं तेरह नंबर पे कल्याण गुरुकुल जो दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन और कंस्ट्रक्शन की दो वैकेंसी यहाँ पे, इलेक्ट्रिशियन के पच्चीस और कंस्ट्रक्शन के लिए चालीस वैकेंसी है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेशर लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा अठारह हज़ार यहाँ पे टेक्नीशियन के लिए, जबकि कंस्ट्रक्शन के लिए यहाँ पे बीस हज़ार आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। जॉब लोकेशन आपके यहाँ पे बेंगलुरु रहने वाली है, ठीक है। तो आप लोग अगर कर्नाटका बेंगलुरु जाना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे जॉब लोकेशन बेंगलुरु रहेगी, तो आप लोग वहाँ जा करके जॉब कर सकते हैं अठारह हज़ार और बीस हज़ार की सैलरी पर।
नेक्स्ट यहाँ पे एस आई एस गार्ड की वैकेंसी है दोस्तों, यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड, सुपरवाइजर और सी I T की वैकेंसी है, ठीक है। तो सौ, बीस और पचास टोटल यहाँ पे सत्तर वैकेंसी, एक सौ सत्तर वैकेंसी है दोस्तों। टेंथ पास, ट्वेल्थ पास मांग करेगी यहाँ पे। और ये दोस्तों पूरी तरह से यहाँ फ्रेशर को यहाँ पे लिया जाएगा। तो आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है गार्ड के तौर पर तो आप लोग यहाँ पे जा सकते हैं। और यहाँ पे एज लिमिट दी गई है, आप लोग देख लीजिएगा अपने हिसाब से। और यहाँ पे पंद्रह हज़ार प्लस आपकी सैलरी रहने वाली है जो एस आई एस गार्ड रहेगी उसके लिए यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे जो सुपरवाइज़र के लिए दोस्तों उन्नीस हज़ार से पच्चीस हज़ार सैलरी और वहीं सी I T के लिए यहाँ पे तेरह हज़ार से उन्नीस हज़ार आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। ऑल इंडिया जॉब रहेगी दोस्तों, तो यानी कि आपको किसी भी स्टेट में यहाँ पे जान जॉब के लिए जा सक, जाना पड़ सकता है यहाँ पे। तो आप लोग उस हिसाब से यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड की वैकेंसी में यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर भी जॉब के लिए इंटरव्यू दे सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखें दोस्तों तो यहाँ पे जे I S foundation जो धुरकी मोड़ गढ़वा में दोस्तों यहाँ पे जॉब लोकेशन आपकी यहाँ पे नगर उनतारी दोस्तों यहाँ पे जॉब लोकेशन रहने वाली है। और इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए तो graduation, BSc nursing, graduation या ट्वेल्थ पास, ठीक है आपके पास है तो आप लोग यहाँ पे, साथ ही आपके पास फ्रेशर नहीं दोस्तों यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस लोगों को लिया जाएगा। और सैलरी भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिलने वाली है, देखते हैं बीस से पच्चीस हज़ार, बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार यहाँ पे साढ़े बारह से लेकर पंद्रह हज़ार, दस हज़ार प्लस यहाँ पे फ्यूल भी दिया जाएगा ये जो मोबिलाइजर की वैकेंसी इसके लिए, ठीक है। तब बात करें दोस्तों आपको जॉब फेयर में जाने के लिए क्या कुछ करना पड़ेगा, तो जॉब फेयर में जाने के लिए आपको सबसे पहले तो रजिस्टर रजिस्टर होना पड़ेगा। कहाँ पे, तो आपका जो नज़दीकी नियोजनालय है, आप जिस किसी भी ज़िले में हैं दोस्तों, तो आप गढ़वा ज़िले में हैं या किसी भी ज़िले में हैं तो आपको आपका नज़दीकी नियोजनालय में आपका रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, या, या फिर आप खुद से भी आपका जो इस वेबसाइट पे झार नियोजन dot Jharkhand dot G O V dot in इस वेबसाइट पे जा कर के आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और वहाँ से जो एक्नॉलेजमेंट जो रजिस्ट्रेशन स्लिप निकलता है उसको आप लोग प्रिंट आउट निकाल के इस जॉब फेयर में जा सकते हैं। और साथ में आप लोग जो भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो सब का आपको छायाप्रति यानी जेरोक्स लेके जाना है और पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी लेके जाइएगा और बायोडाटा आपके पास जो है उसका भी रिज्यूम लेके जाइएगा आप लोग। और दोस्तों यही यहाँ पे जानकारी दी गई है। बाकी आप लोग जो पता मैंने बता दिया कहाँ पे है वो ऊपर दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं अंचल अधिकारी या अनुमंडल पदाधिकारी या फिर डीसी द्वारा आपका जो स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे स्थानीय लोगों को जॉब दी जाएगी तो आप लोग का स्थानीय निवासी होना अनिवार्य है। बाकी यहाँ पे लास्ट में कहा गया दोस्तों कि जॉब में जो संख्या दोस्तों वो यहाँ पे घट बढ़ सकती है। एक बार फिर मैं आप लोगों को बता दूंगा कहाँ पे जॉब लोकेशन, तो जॉब लोकेशन यहाँ पे टाउन हॉल भवन चिनिया जो चिनिया मोड़ गढ़वा दोस्तों यहाँ पे जॉब लोकेशन रहने वाली आपकी यहाँ पे देख सकते हैं टाउन हॉल भवन चिनिया मोड़ गढ़वा, ठीक है। कब है दोस्तों, तो उन्नीस सितंबर को। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों सारी जानकारी मैंने आप लोग यहाँ पे दे दी है, कहीं कुछ छूट गई तो आप लोग इसको रीड कर लीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना रखते हैं दोस्तों, जल्दी आप लोग के लिए और भी नई नई वैकेंसी की जानकारी लेके आऊँगा। किसी भी तरह कोई प्रॉब्लम होती है दोस्तों तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों का कमेंट का जवाब देने का कोशिश करूँगा यहाँ पे। तो अभी के लिए इतना रखते हैं, जल्दी आप लोगों के लिए और भी नई नई जानकारी लेकर आऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड दोस्तों।